हलो फ्रेंड्स वेलकम तो साइड इफेक्ट चैनल चैनल को सब्सक्राइब कर लो फोर मोर अपडेट्स तिस बैट 2020 का एक्जामिनेशन डेट आ चुका है अगस्ट टू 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 यह वीडियो क्यों बना रहा हूं क्योंकि सबसे पहले बात यह बता दूमें आपको कि कल ही को अपडेट कर दिया गया था आपका कि आपका एक्जामिनेशन डेट अगस्ट टू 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 को है लेकिन अभी भी स्टूडेंट मुझसे पूछ रहे कि एक्जामिनेशन कब होगा कब होगा तो इसलिए मैं सभी को request कर रहा हूँ कि आप official website जरूर follow करो ठीक है और video बनाने का मकसद यह है कि कोई सा भी student को मालूम ही नहीं रहे है कि examination कब है सभी को पता चल जाए आप लोग share कर देना और please आप official website को follow करो ठीक है यह request है तो August 2, 2020 को आपका examination होने वाला है online mode में होने वाला आप कैसे कराया जाएगा क्या होगा इस से related मैं कोई सा भी comment में आपका answer देने वाला नहीं हूँ क्योंकि मुझे खुद idea नहीं है इसके बारे में online mode ठीक है test bet 2020 August 2, 2020 को आपका examination date है August 2, 2020 यानि कि 2 August 2, 2020 को और 40 multiple choice question ही होंगे ठीक है दिया जाएगा 40 minutes 45 minutes दिया जाएगा 45 minutes 40 MCQ question रहेंगे only and 45 minutes ही रहेंगे आपके examination के और general awareness के 14 question आएगे mathematics के 14 question आएगे English के 12 question आएगे ये सब पर मैंने video बना चुका हूँ पहले ही already आप जाके सारे video देख सकते arithmetic logical reasoning ratio proportion जो भी TIS net के लिए मैंने बनाया था वो basic level का question आप लोग solve कर लेना सारे पर video बनाया हूँ quality, culture, environment, literature geography, media, sports, film, science ठीक है synonym, antonym से सब TIS net के video में आपको मिल जाएगे ठीक है और अगर आप PDF भी enroll करना चाहते है तो mail कर सकते है study side effect at the regmail.com में और बहुत कम time बचा हुआ है आपके examination में और मैं बताओं तो आपका गरिब 20 days बचे हुए है 20-21 days बचे हुए है अप्रोक्स तो अच्छे से त्यारी करना शुरू कर दो अब अब यही 21 days में जो आपका preparation रहेगा उससे ही आपका result अच्छा हो जाएगा यह तो है और 40 question ही रहेंगे 14 total question 14 mathematics के question 12 English के question यह indicative syllabus दिया गया है indicative के इसी के उपर में हो सकता है या इससे change भी हो सकता है तो यह सब आप लोग पढ़ लेना जरूरूर तो examination date 2022 August 2020 को है यानि और आपका जो भी information रहेगा प्लीज प्लीज ओफिसल वेबसाइट को follow करके आप लोग देखते रहना कब examination timing होगा क्या होगा कितने बज़े से होगा कैसे होगा उसके लिए आप ओफिसल वेबसाइट को follow करो तो okay friends थेंक यू इसी तरह मैं आपके लिए विडियो लाते रहूँगा प्लीज बफिसल वेबसाइट को